Welcome once again to my channel Robust Bazaar. आज हम बात करेंगे motilal oswal financial service limited के बारे में। डाइवर्सिफाइड फाइनेंशियल की एक काफ़ी अच्छी दिग्गज कंपनी है। मार्केट कैप ऑलमोस्ट 12,150 का है और 52 वीक हाई ऑलमोस्ट ग्यारह सौ नब्बे रुपये के आसपास का, 52 वीक लो 725। motilal oswal में एक ब्रेकआउट मिला है, यहाँ पे देख सकते हैं आप 810 के बाद से एक अच्छा स्पाइक आया है स्टॉक में 838 के आसपास का। इसमें अब हमारे जो टारगेट बन रहे हैं फिलहाल की डेट में 842 का फर्स्ट टारगेट बन रहा है, 857 का सेकंड टारगेट बन रहा है। स्टॉक में आप देख सकते हैं पहले स्टॉक यहाँ पे एक मेजर सपोर्ट बनता था, फिर यहाँ पे स्टॉक एक रेजिस्टेंस लेके फिर स्टॉक डाउन साइड आ जाता था, फिर उसके बाद स्टॉक ने एक यहाँ से एक ब्रेकआउट अच्छा दे दिया है जो कि एक बाइंग सिग्नल है। ये कोई मेरी डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं है, फिर भी मैं स्टॉक में आपको थोड़ा सा कॉशियस रहने के लिए बोलूँगा। स्टॉक काफ़ी अच्छा है, काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। एक ब्रोकिंग फर्म भी चलाती है motilal oswal, जिसका काफ़ी डीमेट अकाउंट काफ़ी स्टॉक ट्रेडर्स यूज़ करते हैं। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। अच्छा स्टॉक है, काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है। गिरावट देता ज़रूर है लेकिन एक स्पाइक भी अच्छी आ जाती है स्टॉक में। कुछ for the time being stock थोड़ा सा कंसोलिडेशन मोड पे ज़रूर रहता है, लेकिन स्टॉक में एक अच्छी मूवमेंट बनती है। नौ सौ साढ़े नौ सौ रुपये तक के टारगेट इसमें अगर आप लॉन्ग टाइम फ्रेम में देखा जाए तो उसमें नौ सौ साढ़े नौ सौ रुपये तक के टारगेट आपको देखने मिल सकते हैं। स्टॉक काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बुलिश मोमेंटम बन रही है इसमें। स्टॉक में कोई भी इन्वेस्ट करने के पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर इन्वेस्ट करें, क्योंकि इसमें आपका पैसा लग रहा है तो आपको थोड़ा सा खुद भी रिसर्च करना पड़ेगा कौन से स्टॉक ऐसे हैं जिनमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरे हिसाब से इस स्टॉक को आपको लेना चाहिए for the swing trade, for the positional trade के हिसाब से। इसमें स्टॉप लॉस आप आठ सौ दस रुपये का लगाएं और आठ सौ दस रुपये के बाद स्टॉक अगर नीचे फिसलता है तो स्टॉक से आप एग्जिट हो जाएं। Thank you so much.